हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Welcome to your favourite YouTube channel Mishti Dushtumi. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर ज़रूर कीजिए।
आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Bhapa doi की रेसिपी। Bhapa doi की रेसिपी मैंने अपनी नानी से सीखी है और ये बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए हम देखते हैं कि Bhapa doi बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। ये एक ऐसी रेसिपी है जिसे बहुत ही कम टाइम में एंड बहुत ही कम सामानों के साथ बनाई जाती है। इसमें मैं Bhapa doi बनाने के लिए ले रही हूँ एक कप दही, एक cup condense milk and one fourth cup milk. Bhapa doi में कलर और फ्लेवर के लिए मैं आज इसमें ऐड करूँगी केसर और थोड़े से बादाम। मैंने इसको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है, या आप अगर चाहें तो इसमें पिस्ता, काजू और किशमिश भी ऐड कर सकते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं Bhapa doi बनाना। Bhapa doi बनाने के लिए मैंने आज इडली मेकर का यूज़ किया है। आप चाहे तो कुकर का या कढ़ाई का यूज़ कर सकते हैं। इडली मेकर में मैंने दो कप पानी डाल दिया है और इसको गैस पे फुल फ्लेम पे रख दिया है। Bhapa doi बनाने के लिए जो दही लेते हैं हम, उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। अगर आपके दही में पानी है तो आप उसे छान लीजिए। अब मैं इधर Condensed Milk, दही और दूध को मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मैं इसमें केसर और बादाम ऐड कर दूँगी। आपको अगर केसर और बादाम ऐड नहीं करना है तो आप सिंपल भी बना सकते हैं, बट मैं इसमें फ्लेवर के लिए केसर और बादाम का एडिशन कर रही हूँ। अब जिस भी बर्तन में मुझे दही को जमाना है उस बर्तन में मैं इस दही को डाल दूँगी। अब मैं इसे बादाम और केसर से थोड़ा गार्निश कर दूँगी और उसके बाद एल्यूमिनियम फॉयल से इसको कवर करके स्टीमर में रख दूँगी। स्टीमर का ढक्कन बंद कर दूंगी और बीस से पच्चीस मिनट तक फुल फ्लेम पे इसको स्टीम कर लूँगी। तो अब बीस से पच्चीस मिनट हो चुके हैं। तो चलिए हम अपने Bhapa doi को देखते हैं कि वो कैसा बना है।
Bhapa doi का टेक्सचर बहुत ही अच्छा है। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है एंड खाने में बहुत ही टेस्टी। तो ये था हमारा आज का Bhapa doi recipe. उम्मीद करते हैं कि आप सभी को ये पसंद आया होगा। अगर आप सभी को ये पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तो अगले वीडियो तक के लिए bye bye, take care, stay home, stay safe. Thank you.